अगर कम टाइम में बिना किसी झंझट के आपको मीठा बनाना है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ milk barfi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट barfi बनी है, एकदम माउथ मेल्टिंग है। एकदम मार्केट के जैसी वाइट milk barfi आज हम बना करके तैयार करेंगे, लेकिन इंस्टेंट। इसमें ना तो हमें खोया चाहिए और ना ही चाशनी बनानी है। तो चलिए झटपट बनने वाली इस milk barfi की रेसिपी को शुरू करते हैं। Milk barfi बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में वन फोर्थ कप ghee ऐड करेंगे। इसी के साथ मैं यहाँ पर वन थर्ड कप डाल रही हूँ milk. अभी हमने गैस को ऑन नहीं करना है और वन थर्ड कप भी हम इसमें suger ऐड करेंगे। Milk, suger और ghee को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ध्यान रखें आप यहाँ पर अभी गैस ऑन ना करें। Suger की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं और आप पाउडर suger भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर suger हमने मिक्स कर ली है। अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे और फ्लेम को हमें बिल्कुल लो पर रखना है। और यहाँ पर हम ऐड करेंगे one and half cup milk powder. यहाँ पर मैंने नेस्ले milk powder लिया है। थोड़ा थोड़ा करके हम इस milk powder को milk में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हमें बिल्कुल भी हाई या मीडियम पर नहीं रखना है, वरना milk powder से लम्स बन सकते हैं। और बाकी का बचा हुआ milk powder भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। और अगर आपको यहाँ पे ये मिक्सचर थोड़ा ड्राई लग रहा है तो दो चम्मच दूध आप इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन फ्लेम को हमें बिल्कुल लो पर रखना है। और अब हमें यहाँ पर चार से पाँच मिनट के लिए milk powder को कुक करना है, जब तक ये डो की कंसिस्टेंसी में आ नहीं जाता और कढ़ाई को छोड़ने नहीं लग जाता। और इस स्टेज पर आप इलायची पाउडर या रोज एसेंस ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए चार मिनट के बाद ये मिक्सचर काफ़ी थिक हो गया है और ये कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो बस इसी स्टेज पर हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और फ्लेम ऑफ करने के बाद इस मिक्सचर को हमें तुरंत ही या जिसमें भी आपको barfi सेट करनी है उसमें रखना होगा। और ये मिक्सचर barfi बनाने के लिए परफेक्ट है या नहीं, इसे देखने के लिए हमने इस barfi के मिक्सचर में से थोड़ा सा बोल बनाया है। और ये देखिए बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है और ये शेप को होल्ड कर रहा है, यानी एकदम परफेक्ट बना है। तो मैंने यहाँ पर ट्रे ली है, इस पर हमने ghee लगा दिया है और इसके ऊपर हम बटर पेपर लगा देंगे। अब barfi का मिक्सचर हम इसमें सेट करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट सेट किए हैं और अब हम ये barfi का मिक्सचर इसमें सेट कर देंगे। ये देखिए हैंड से मैं थोड़ा सा प्रेस कर रही हूँ। आप बिना बटर पेपर के भी ये barfi को सेट कर सकते हैं। बटर पेपर लगाने से इसे हम आसानी से डीमोल्ड कर लेंगे। तो ऊपर से मैंने इसे इवन कर दिया है और ये barfi बहुत ही कम टाइम में सेट हो जाती है। थर्टी मिनट में ये barfi अच्छे से सेट हो जाएगी।
तो देखा आपने, पाँच मिनट के अंदर आप ये barfi बना सकते हैं, लेकिन इस barfi को बनाते हुए हमें एक ही बात का ध्यान रखना है, फ्लेम को हमें बिल्कुल लो पर रखना है। barfi बनाने के लिए आप नॉनस्टिक कढ़ाई का यूज़ करें जिससे Milkpowder नीचे चिपकेगा नहीं। और जैसे ही Milkpowder का ये मिक्सचर कुक हो जाए, आप तुरंत ही इसे barfi बनाने के लिए ट्रे में ट्रांसफ़र कर दें। अब इस barfi को हम और अब इस milk barfi को हम अच्छे से ठंडा होने देंगे और एक घंटे के बाद ये देखिए barfi बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसे पीसेस में कट कर लेते हैं। तो देखा आपने कितना आसान है इस milk barfi को बनाना। आप भी इस milk barfi की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत बहुत टेस्टी बनती है। recipe आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और अगर फेसबुक पर नहीं है तो फॉलो बटन पर क्लिक कीजिएगा। Thanks for watching.